हलो दोस्तों आपका स्वागित है हमारी यूटूब के चैनल सुन गोट फारम के उपर अभी तक जिन जिन भाईयों ने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दाल नसाथ में दिये हुए बैल आइकन को भी प्रेस कर ले तक कि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो का नाट उगसर मिलता रहे है आपको हमारे चैनल के उपर रोजाना इंट्रस्टिंग और कुछ सीखने को मिलता है हम रोजाना अपडेट करते रहते हैं अपने चैनल के आकर और जो जो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हैं उनका सब्सक्राइब का बहुत बहुत धन्यवाद तो दोस्तों आज की वीडियो वस आपको शौक कराने के लिए लेकर आया हूँ व्यू देखो आज का आज का व्यू ये है कि आज बारिश होई थी उसके बादे में हमने जो बक्रिया है अपनी गर से बाहर निकाली और व्यू देख सकते हूँ आपको बताता हूँ थंड़ी में बक्रियों को बचा के रखें क्योंकि थंड़ पढ़ती है बहुत ज़्यादा बढ़ रही है टेमपरेशर बहुत नो है बिमारिया बहुत फैल रही है सबस आपको बताता हूँ जो उनके फैस है और उसके बाद में उनका जो बुल है वो सूच जाएंगे उसके जखम हो जाते हैं वो कुछ भी खा पी नहीं सकती ठीक है रही है उसका फैस सूच जाता है ठीक है कुछ भी नहीं खा पी तो उसको मूँ खुर की बिमारी बोल देते है बहुत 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 पड़ जते हैं तो उसके वाद में आपको मैं बतातूं कि जब ठंडी में अपने फारम से बक्रिया निकालनी है तो तब यह चीज आपने दुरूर देखनी है कि बाहर धूप निकले हुई है ठीक है अगर बक्रिया हम फारम से बाहर निकालेंगे तो उनको ठंडी तो नहीं लगेगी यह चीज का आपने बहुत बहुत ध्यान रखना है और पहले ही अपने ठंडी का वियस्त करके रखना है वो कैसे करेंगे आप वह आप राजस्तान वगारा से जा कहिं से भी जो नीरा होता है खाने वाला वो मंगवा कर रखेंगे भो जिनको बोलते हैं अपने पहले स्टॉक रखना है ताकि आपको ठंडी में अगर बारिश भी हो घर पे बकरिया खड़ी है तो उनको कोई दिक्कत ना हो सके उठाके एक ठोकरी दो टोकरी डाल सको ठीक है तो यह था आज का वीडियो देख सकते हो आप बकरिया नहर है अपने गाउं के पास वहां पे वह सथ था आज आपको कुछ जान करी देना तो वीडियो आपको कैसी लगी वह भी हमारे को उसका फीड़ बैक जरूर दीजिए कैसे देंगे कमेंट करके शेयर करके जरूर बताएं ठीक है इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे को चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कोही भी जान करी आपने लेनी हो तो हमारे को कमेंट जरूर कर दिया करें जिसके साथ क्या होता है हमारे को पता चल जाता है आपको जरूर ईलाज बताहेंगे ठीके भईयो और जो जो फार्म नेव न्यू कोल रहे है फार्म वो भी इस चीज को ध्यान में लेकर आए कि ठंडी बहुत जो उती है उससे बचा कर रखना होता है गर्मी अबी जहिल जाती है बक्रिया ठंडी बहुत कम जहिलती है ठंडी में बक्री जादी भी मार पड़े जाती है ठीक है तो बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी बाईयों का इतना प्यार देते हो ठीक है हमारी वीडियो देखते हो और ये बताएं कहां कहां से भाई हमारी वीडियो देखते हैं बैठकर तो मिलता मोगली वीडियो में शु